सुप्रभाद बच्चों आपको मैंने पाठ नौ चेतक की विर्ता पढ़ाया था जिसमें का सेशवाग अभी आप लोगों को हम बताएंगे सेशवाग के विता काम पढ़ रहे हैं भी आप इसका भावार्थी बताएंगे कौशल दिखलाया चालों में उडगया भयानक भालों में निर्भिक गया धालों में सरपक्ट दोड़ा करवालों में यानि की चेतक घोड़ा जो है अपने कौशल से अपने चालों से दुष्मन का हर जगह छक्के छुड़ाया और वह निडर होकर के उनके भालों से नहीं डरा उनके ढालों से नहीं डरा और निरण होकर के वह सरपट तलवारों के बिच दोड़ता हुआ आगे बढ़ता चला गया इस तरह से चेतक ने अपनी वीरता का प्रदर्शन किया बढ़ती नद सा वह लहर गया वह गया गया फिर ठहर गया विक्राल बज्र में बादल सा आगे बढ़ते वे कभी कभी वह ठहर वे जाता था और दुश्मन पर वज्र जैसा विक्राल रूप धारण करके प्रहार करता था जिससे की दुश्मन के पाउं खड़ जाए और वह नदी की धारा की तरह आगे बढ़ता चला जाता था भाला गिर गिरा निशांगे है टापो से खन गया आंगे बैरी समाज रह गया धंगे घोडे का ऐसा देख रहे है दुश्मनों के भाले गिर गया उसके टापो से उनका अंग छिल गया और दुश्मन जो थे उसकी विरता को देखकर देखते ही रह गया दंग हो गया देखक के विर्था को चेतक की विर्था को और अपनी कविता में कवी ने इन्हें विश्यस्ताओं का वर्णन किया है कवी शाम नरायन पांडे ने चेतक को इसी लिए विश्व का सबसे वफादार घोड़े का नाम दिया गया है और उन्हों ने अपने कविता में इन्हें विश्यस्ताओं का वर्णन किया गया है तो बच्चों ये तो हमारी कविता हो गई अब कविता से जुड़े प्रश्न भी कर लेते हैं चेतक कौन था तो चेतक महारान प्रताप का घोड़ा था शत्रु रान प्रताप के घोड़े से क्यों घबराते थे शत्रु रान प्रताप के घोड़े के गती से घबराते थे चेतक की वीरता नामक कविता के कवी कौन है चेतक की वीरता नामक कविता के कवी शाम नरायन पांडे है कवी ने चेतक थी वीरता का वणनन किस प्रकार किया है तो कवी ने चेतक की वीरता का वणनन करते हुए कहा है कि चेतक की गती वायू जैसी थी, जैसे वायू मुक्त रूप से यत्रत्र सर्वत्र प्रवावित होती है, उसी प्रकार चेतक की गती निर्वाद होती थी, जिसको कोई रोक नहीं सकता था, वह दुर्गम अस्तरों तक भी पहुंच जाता था, और चौकणी भरकर निराला हो जाता था, दूसरा प्रश्न हमारा होगा, कि राणा के संकेत पर चेतक किस प्रकार अपनी कुशलता दिखाता था, तो राणा के संकेत पर चेतक अपनी स्वामी के आवाज को पहचान करके, उसकी थपथपाट और संकेतों को पहचान करके समझ जाता था, और वह उसी का प्राणों से भी प्यारग था और वे उसकी सेवा जो है स्वैमी करते थे बहरी समाज क्यों दंग रह गया इस प्रश्न का उत्तर होगा कि बहरी समाज महाराना प्रताप के घोड़े चेत्यक की विश्ष्षताओं को देख करके दंग रह गया घोड़े की गती, उद्धिमानी, चलाकी, चाल ढाल, डिल डॉल ये सारे चीज़े जो हैं दुस्मनों के लिए दंग रहने का कारण बने और वे दुस्मन जो थे वे चेत्यक की विर्था को देख करके दंग रह जाते थे चेत्यक ने अपने प्राणों का बलिदान किस प्रकार किया तो बच्चों इसका उत्तर होगा कि चेत्यक ने अपनी प्राणों की बलिदान अपने युद्धमी में अपने स्वामे की सेवा करते हुए और अपनी स्वामी की विर्था को बनाय रखते हुए उनकी रक्षा करते हुए उसने अपने प्राण त्याग दिये थे तो यह हमारा हुआ चेतक की विर्था प्रशन पाठ पाठ का भावार्थ और साथी पाठ के प्रशनों के उत्तर धन्यवाद अब हम किसी और पाठ को पढ़ाएंगे